समाजवादी कार्कर ताउने प्रेस वारता की उत्राखन के जिला उदम सिंह नगर की बादपूर में समाजवादी पार्टी कार्याले बादपूर में 588 एकर भूमी के मामले में समाजवादी पार्टी यूद ब्रिगेट के प्रदीस अध्यक्ष ने बैठक कर प्रेस वारता की बता दे कि समाजवादी पार्टी कार्याले पर यूद ब्रिगेट के प्रदीस अध्यक्ष के नित बनाएगे यूथ ब्रिगेट की प्रदी सत्यक्ष अर्विंद यादो ने बताया कि विगत 13 फरवरी को तत कालिन जिला अधिकारी नीरच खैरवाल द्वारा एक फर्मान चारी किया गया था उसके बाद बारपूर के 20 गाओं की जमी पर खरीत फरुक्त पर पूर रोप से प्रतिबंद लगा दिया गया जिसके पस्चा सभी पीडित किसानों के भारपा के दोनों कैबिनेट मंत्री एवं मुख्य मंत्री शेंबिल करने आगी मांगी परन्तो कोई सनुवाई नहीं हुए इस प्रकड़ा में दो जुलाई को ततकाली मुख्य मंत्री तीवें सिंग रावत नी आदिश दिये कि आपके जमी मुख्त कर दी गए है आपको बता दी कि मालिकाना हग दे दिया गया है परन्तो सारे बाद ये आज तक खोकले सावित हुए समाजवादी पार्टी दोरा एक बाद कुर्स अंगर श्रमिती बनाई गए है जिससे कोई भी अन्य दल इवं समाज से भी क्रमिक अंसन पर समर्थन कर सकता है उन्होंने बताये कि नौजुन से भगत सिंग्चोप पर स्रमिक अंसन किया जाएगा सभी छेत्रबास्यों से अपील है कि ये अंसन पूर रूप से क्यार राजनितिक होगा इसलिए सभी समाज से भी अपना सहीयों प्रदान करें देखे बाजपूर से मुहमद सही की रिपोर्ट इसको जिरादकारी नीरज खैरबाल जी द्वारा जो बाजपूर की 5834 की भूमी एकड़ है उस पर खरीद और बेचने की लोग लगाई थी जिसको लेकर समस्त सरकार के मंत्री मंत्री से लेकर लगातार आश्रोचन दिया गया लेकिन अभी तक हमारी भूमी मुक्त नहीं के गी है जिसके लिए समाजबादी पार्टी कोविट के जो लोगडाउन के पच्चार नो तारीक से कर्मिक अंसन करने जा रही है और यह कर्मिक अंसन तब तक च सकते हुए बाजपूर संगर संग्वत्ति के नाम से लगाएंगे इसमें कोई विराजनितिक दल आकर हमारा सहयोग कर सकता है और बाजपूर में भूमी को बचाने का कारी करेंगा इसको कि अब कि